हेलो गाइस कैसे हैं आयोब अच्छी होंगे हमेशा की तरह मैं कंटेंड और लेकर गया हूँ जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास एक रेडमी का 9A9C Poco C3 मॉडल है जैसा कि मैं आपको यहां पर थोड़ा सा दिखाने की कोसिस करता हूँ तो गाइस क्या है किसी टेक्निशन ने इसको फ्लैसिंग के टाइम पर डेट कर दिया है जैसा कि मैं आपको उता दूँ मैं इसकी पावर की मैंने सारी चीज़ इसको डाइगनोस कर लिया था तो सारी चीज में आपको बताने वाला हूँ तो किसी टेक्निशन ने इसको बताया कि फ्लैसिंग टाइम में यह फोन डेट हो गया है तो जैसे कि आप सकते हैं यह रेड्मी 9A 9C के मॉडल से इसको हम जानते हैं बेसिकली तो यह फोन बेसिकली डेट है बट यह कैसे है मैंने डाग्नोस किया तो यह पूर्ट बना रहा था तो यह पूर्ट बना रहा था तो मैं आपको डेट स्टैब बाइस्ट थोड़ा सा समझा देता हूं अगर यह फोन डेट है तो सबसे पहले आपने डिसी में इसकी कंडिशन उसकी पीसी भी देखिए सारी चीज़ देखिए पर कस्टमर जिसका भी फोन है इन्होंने बताया और फ्लैस के दोरान अगर फोन सही नहीं होता है गाईस तो इसकी इमिमसी की कंडिशन चेक करिए तो फिलाल मैं सबसे पहले इसको करने वाला हूं अगर फ्लैस से हमारे सही हो जाता है तो ठीक है नहीं होता है गाईस तो फिर हम इसकी इमिमसी भी आपको चेक करके सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन दवाल है जिससे हमारे नए वीडियो आपको तुरंद मिलें मैंने इसको जब चेक किया तो गैस यह पूर्ट बना रहा था हमारा फोन तो सबसे पहले आपको फ्लैस करना है फिर उसके बाद इसकी इमिम सी देखने कभी भी डैड में आप ऐसा नहीं कि थेनर लगाई और पैस्ट मारके हिट मारके यह सब अगर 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 फालतू चीज करते हैं पर वीडियो को अगर नहीं पता है तो लाज टिन तक जरू देखी का तो इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ सबसे पहले हमें यह चाहिए दो टूल चाहिए एक एसपर फ्लैस्ट चाहिए क्योंकि आप किसी भी टूल से तूल से कर सकते हैं चाहिए वो अनलॉक टूल हो चाहिए वो एनी सोर्सेज जो आपके पास मेंटर टेप को फ्लैस करता हो तो बैसिक लिए हम यह पर टूल करने वाले हैं इसका वर्जन है आपको 1924 और मैं इसको खोड़ लेता हूं गैस इसके साथ साथ मैं चलता हूं आपको और यह मैं इसको उपन कर लेता हूं उसके बाद आपको एक फ्लैस फाइल चाहिए इस मॉडल का जो भी यह मॉडल है इस मॉडल का आपको फ्लैस फाइल चाहिए और इसके और आपको टूल की जुरूत पड़ेगी तो चलिए मैंने यहां पर 1924 यह टूल को खोल लिया है इ यहां पर इसके फाइल है जब इसके इमेज फाइल आती है मैं में और जब इसके आप इंदर जाओ गे तो यहां पर आपको इसकाटर दिखाए दे रहा है मन्तब मीडेटेक cpu में हैं तो यहां पर scatter file है, हमारे पास file होगी, file के साथ साथ एक tool हमें और चाहिए mct bypass, जो कि यह हमारा auth को bypass करता है, तो basically चलिए हम फटापफट start करते हैं, तो guys हमें second step क्या करना है, सीधा हमें tool में file को डालना है, तो जहां पर हमारी file है, यह हमारी file है, इसके अंदर जाते हैं, और यहां पर image में जाएंगे, और यहां पर देखें हमारी scatter file को select कर लेंगे, उसके बाद scatter file जैसे हमारी load हो जाएगे, अगर कोई error आता है, तो आप दु खोल लेता हूं दोस्ति, यह हमारा tool है, जो auth bypass tool है, जिसमें आपका port जो है, वो stable हो जाएगा, और यह खुल गया हमारा guys, तो यह two tool हमने यहाँ पर खोल लिया है, एक हमें flash करने के लिए tool चाहिए, और एक हमारे auth को bypass के लिए चाहिए, तो चलिए हम bypass पर simple click कर देते हैं, और तो आपको करना है, क्या है, वेलम up down दबा के phone को connect करना है, वेलम up down दबा के phone को connect कर रहा हूं यहाँ पे, जैसा कि मैं आपको दिखा दू है, यह मैंने वेलम up down के phone को connect कर दिया है guys, अब मैं phone को stable जगह पे रख दूँंगा, और इसके बाद मैं device में ज़घ खोलता हूं, और लेता हूं कि हमारा पोर्ट यह है वो स्टैबल गई तो अब चली यहां पर करना है एक चीज़ पर दियान देना है करस्ट पे आपको अंतिक करना है नहीं तो आपको एल आ सकता है तो क्या करेंगे और यहां यहां पर डाउनलोड पर क्लिक कर देंगे तो गाइस हमारे फ्लैसिंग होना स्टार्ट हो जाएगा तो कोई भी एरा नहीं है वन टाइम में आपका जॉप देन हो जाएगा बट आप अगर स्टैब बास्ट फॉलो करते हैं तो दू कंडिसेनर फ्रेंड कि अगर यह फोन इसक इसकी आपको MMC की हैल्थ चेक करनी है अगर आप इसकी MMC की हल्थ चेक करेंगे तो हो सकता है IC जो है MMC हमारी है हो 90% consume हो सकती है तो चलिए फिलाल अभी तो हम कर रहे है first step flash flash के दोरान देखते हैं कि हमारा phone on होता है कि नहीं तो ऐसे वीडियो में आप बने रहे हैं last year तक मैं आपको last year तक दिखाऊंगा कि हमारे जो phone है ये completely guys on होता है कि नहीं और इस वीडियो का अगर आपको full अभी मैं एक स्रीज सब को ready कर रहा हूँ अभी इसका hardware जैसे मैंने कुछ दिन पहले इसका वीडियो डाला हुआ है इसी का Redmi 9A का अगर light section में आपको problem आती है तो गाइस अभी ये complete हो जाएगा अभी हमारा super और download flash अभी complete हो रहा है 62% हो चुका है और देखते हैं कि guys कि हमारा complete होता है कि नहीं होता है अगर अगर 68% होज गया आप हमारे चैनल को subscribe कर लें और बैल आइकन दवाल है जिससे हमारे नया notification आपको मिलते रहेंगे गाइज 87 बहुत ही इजी तरीके से यहां पर flash आप ऐसा नहीं गाइज यह जो method है आप एप एप्लाई कर सकते हैं क्योंकि यह आपको तभी पता चलेगा जब आप इसे टेली को जोईन करेंगे तो आपको यहां पर पता चल जाएगा कि step by step कैसे यहां पर प्रॉपरली तरीके से सिखाए जाता है अभी आप देख सकते हैं हमारा user data राइट हो रहा है अगर यह सिस्टम और vendor हमारा राइट हो चुका है गाईज तो अगर यहां पर कभी भी आगर error आता है सिस्टम में या सुरू में error आता है अगर आप कस्ट को अंटिक नहीं करते तो आपका यहां पर error देखने को मिल जात हो है तो पूरा का पूरह यह आपट हो जाएगा बट हैं पर यहां पर हम यहां पर ऐसा स्टाने हिए कि आप कोलागर में देख सकते हैं मतलब कोई भी डैटा दिली — नहीं होता और यहां पर फोट हो जाता गाईज, 81% completely हो चुका है, बस थोड़ी सी दोएर और लगेगी, उसके बाद मैं फिर आपको दिखाऊंगा कि हमारा यह phone on होता है कि नहीं गाईज, 96, 97, 98, 99% हो चुका है, अब मैं चलिए data cable को लगा ही रहें दूँगा, और आपको दिखाऊंगा, अपने mobile screen में ले चलते हैं, और इसमें दिखाते हैं guys कि हमारा यह phone problem solve हुआ कि नहीं हुआ, अगर हो गया तो अच्छी बात है, नहीं हुआ तो फिर guys मैं आपको step 2 है, mmc को check करना है, और देखता हूँ कि यह guys हमारा on होता है कि नहीं होता है, तो guys यह wife phone है, जैसा कि हमने आपको दिखाया हुआ था, तो यह देख सकते हैं, मतलब flashing से हमारा यह job done हो चुका है guys, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, flashing से हमारा यह काम हो चुका है guys, बहुत ही simple तरीका था, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हूँ तो यह बहुत यह देखे सेकंड लोगों पर भी हमारा आ चुका है गाइस मतलब यह फोन कभी भे डैड आया गाइस तो आप डैड को step by step follow करें कभी भी आप अगर आपके पास डैड फोन आता है गाइस तो हमेशा इसको step by step follow करेंगे तो आपका हो जाएगा अगर यहाँ पर flash करने के बाद भी हमारा phone on नहीं होता गाइस तब आपको इसको mmc पर work करना पड़ता इसकी mmc की condition देखते नहीं तो गाइस इसकी mmc आप check करते अगर यह 90% consume भी हो जाता तो भी यह काम नहीं होता ने तो ज़्यादा तर चैनली इसक रिमॉफ करते हैं और इसकी frp bypass कैसे करते हैं यह दूब को गाइस तो आप हमारे चैनल में जाकर के वीडियो में देख सकते हैं आप सर्च कर सकते हैं प्रॉपर मॉडल नॉम्बर और बाद में आप smart telecom लिख देंगे तो आपको इसके प्रॉपर वीडियो स सारे चीज़ो कर सकते हैं तो इस वीडियो को भी जा करके आप वाच कर सकते हैं तो गाइस देख सकते हैं फोन प्रॉपरली ओन हो चुका है गाइस जस्ट सेकेंड यहां पर यह देख सकते हैं है माइवाइट ट्वल हमने माइवाइट ट्वल पर ही फ्लैस किया था लेटेस फ़र्म बेर से और इसको फटाफट मैं नेक्स कर देता हूं और आगे बढ़ा देता हूं फिलाल यह हमारा फोन अन हो चुका है बाकि आगे का स्टेप तो आप जानते ही जानते हैं तो फिर भी आपको दादू लॉस नहीं होगा जस्ट सेकेंड लॉस अससे yo 2 अभी मरणार कम्विट ili फैनली तोर से ख़्रन हो जाएगा 9 मैं सब्सक्कांप leak यहां पर निक्स्ट आपक्लासिक और यहां पर नेक्स्ट क्लासिक और यहां पर सेट सटब कंप्लीक जस्ट से कsoon अब यह Mrs फोन यह completely on हो जाएगा गाई तो यह फोन जो था डैड था दोस्त दोस्तों यह हमारा जो फोन डैड था यह देख सकते हैं हमारा यह आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना बोले मिलते हैं किसी नेक्ट वीडियो में अभी तेक के लिए थैंक्यू सो मच